So hey guys, how you hope कि आप अच्छे होंगे। और आज के video में हम बात करेंगे कि बीटेक के बाद या इंजीनियरिंग के बाद IAS Officer kaise bane। आईएएस का फुल फॉर्म होता है इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज। आईएएस को बहुत सारे इंजीनियर जो आईएएस को इग्नोर कर देते हैं, उनको आईएएस को आईएएस समझ में आता है। ऐसा नहीं भाई, ये इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज आईएएस होता है। जैसे एक आईएएस अधिकारी होता है, उसी तरह हर डिस्ट्रिक्ट का एक हेड ऑफ इंजीनियर होता है जो डिसाइड करता है कि भाई इस डिस्ट्रिक्ट में इंजीनियरिंग से रिलेटेड क्या काम होंगे, क्या चीज़ें होंगी। तो इस पूरे video में इसी के बारे में बात करेंगे। पूरा video ज़रूर देखिएगा और पहली बार चैनल पे आए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर हिट करिएगा ताकि हर video का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। गाइस, अगर हम बात करें आईएएस में, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि मिनिमम योग्यता कितनी चाहिए, कि भाई क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, उसके बारे में थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं। अब देखो, आईएएस में मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है वो बीटेक होना चाहिए कि भाई आप इंजीनियरिंग किए हुए, ग्रेजुएट इंजीनियर हो, तो चाहे आप पॉलिटेक्निक प्लस बीटेक किए हो, चाहे आप डायरेक्टली बीटेक किए हो, तो वो लोग परीक्षा में बैठ सकते हैं। अब आते हैं कि भाई एज लिमिट क्या होती है। एज लिमिट डिफरेंट डिफरेंट तक है। मैक्सिमम है कि भाई 21 वर्ष से लेकर के 30 साल के अंदर में ही होना चाहिए, ठीक है। तो इतना ठीक है, एज लिमिट इट्स ओके, क्योंकि उसके बाद फिर भाई प्रिपरेशन नहीं हो पाती है और चीज़ें उस लेवल पे नहीं जा पाती हैं। एक IAS Officer की पावर बहुत ज़्यादा होती है। इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज के एग्ज़ाम को ना, एग्ज़ाम का पैटर्न थोड़ा सा टफ होता है, पैटर्न गेट के पैटर्न से थोड़ा सा अलग होता है और आपको पहले सिलेबस देखना होगा। जब प्रिपरेशन स्ट्रेटजी आप बनाओगे तो सिलेबस देखना पड़ेगा कि भाई सिलेबस में क्या है, क्या चीज़ें पूछा है और कौन सी चीज़ें हैं जिससे हम आगे जा सकते हैं। तो चलिए मैं बता देता हूँ कि इसमें पेपर कितने होते हैं। भाई आईएएस का पेपर ना 2 दिन चलता है, 3-3 घंटे का पेपर होता है और 2 दिन कंटिन्यू पेपर होता है। उसके बाद देखो आपका जो पेपर होगा, उसके बाद फिर फाइनल आपका एक इंटरव्यू कॉल होगा, उसके बाद फिर फाइनल सिलेक्शन है। और आईएएस में जाने के लिए लोग ना, देखो अगर आप गेट की प्रिपरेशन कर रहे हो, गेट का एग्ज़ाम दिए हो, गेट की प्रिपरेशन कर रहे हो, तो आईएएस का एग्ज़ाम ज़रूर दो। अगर आप गेट में सेलेक्टेड नहीं होते तो ज़रूरी नहीं कि आप आईएएस में नहीं सेलेक्टेड होंगे। एक टाइम था कि आईएएस को आईआईटी वालों ने एड ऑन कर लिया था भाई कि हम ही बनेंगे, IAS Officer सिर्फ आईआईटीएन ही बनते थे मैक्सिमम। लेकिन वक्त और टाइम के हिसाब से चीज़ें एक्सप्लोर हुई, लोगों का अवेयरनेस हुआ कि हाँ भाई बीटेक के बाद आईएएस बना जाता है। बहुत लोगों को पता भी नहीं था आईएएस के बारे में, मैं बता दूं। अब लोग इंटरनेट का मीडियम आ गया, बहुत सारी जानकारियाँ हो गई, जानने लगे लोग। आईएएस में लोग कहते हैं आईएएस से बेटर हम आईएएस कर लेंगे, लेकिन आईएएस में भी आपके पास पावर एंड अथॉरिटी बहुत सारी होती है। तो जो लोग गेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, अगर वो आईएएस की आईएएस की तैयारी भी करते हैं तो उनके लिए भी चीज़ें रिजल्ट ओरिएंटेड निकल के आएंगी, फिर उसमें ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि चीज़ें किस तरह से जा रही हैं। तो रिजल्ट ओरिएंटेड होंगी, फिर आपको कोई तकलीफ नहीं होना चाहिए उसमें, ठीक है। और आईएएस की प्रिपरेशन के लिए देखो गाइज, आपको एक पैटर्न, एक प्रॉपर स्ट्रेटजी, माइंडसेट, ये सारी चीज़ें बनाना पड़ेगा। और ये आईएएस का एग्ज़ाम की प्रिपरेशन आप बीटेक से ही करना शुरू कर दो तो बेटर होगा, क्योंकि बीटेक जब आप पास आउट होते हो ना तो बहुत सारी वैसे रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, कैंपस प्लेसमेंट, ब्ला ब्ला। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा कि गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन जो है प्राइवेट जॉब के साथ ही करते रहते हैं, क्योंकि फाइव डे वर्किंग कल्चर आ गया कि भाई पाँच दिन का पैटर्न चल रहा है, तो उसको माइंडसेट में लगे कि भाई पाँच दिन का कल्चर चल रहा है, अब मुझे ज़्यादा इशू नहीं है, मैं क्लियर कर ले जाऊँगा, मेरे लिए चीज़ें उतनी टफ नहीं हो पाएंगी। तो उसमें आपको समझना है कि भाई आप अगर आपको आईएएस अधिकारी बनना है तो कितना वेटेज चाहिए, कितना टाइम ड्यूरेशन चाहिए, आपके ब्रांच में कितना कट ऑफ है, ये सारी चीज़ों की नॉलेज होना चाहिए। एक चीज़ मैं अपनी तरफ से सजेशन दूंगा, जब भी आप आईएएस का प्रिपरेशन करने जाओ, जब भी आपकी तैयारी हो जाए, दस साल का अनसॉल्व पेपर ज़रूर सॉल्व करें। आपको स्पीड लिमिट, आ, कितने टाइम ड्यूरेशन में करना है, कैसे मॉक टेस्ट कुछ दो, फ्री मॉक टेस्ट बहुत सारी संस्थाएं कराती हैं, उसको भी दीजिए, क्योंकि जब ये सारी चीज़ें अटेम्प्ट करोगे तो आपके लिए बेहतर ऑप्शन होगा। अब एक और क्वेश्चन मांगा था, क्या पॉलिटेक्निक वाले आईएएस का फॉर्म भर सकते हैं? नो, पॉलिटेक्निक वाले वही फॉर्म भर सकते हैं जो बी पॉलिटेक्निक प्लस बीटेक किए हुए होंगे, वो लोग इसके लिए एलिजिबल हैं, वो लोग फॉर्म डाल सकते हैं। और देखो IAS one of the best scope है इंडिया में, लोगों को उतनी अवेयरनेस नहीं है, लोग उतना इंटरेस्टेड नहीं। भाई आइए, आपका welcome है और अच्छे से आईएएस अधिकारी बनकर देश सेवा करिए, यहाँ भी पैसा बहुत है, ठीक है। वीडियो में इतना ही। जिनको भी Career Consulting चाहिए, करियर में किस तरह आगे बढ़े, करियर को किस तरह आगे लेके जाए, तो वो मेरे से डायरेक्टली बात कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और इस तरह की अपडेट और नोटिफिकेशन के लिए आप लोग Telegram पे ज्वाइन कर ले, लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन में है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। Thank you.